नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परीचे दोस्तु पस्तित हूं आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपूर्ण जानकारी को ले करके पानी के साथ इस फल के चूण का सिवन मधुमे को ठी करता है तो दूद के साथ शारीरिक शक्ति बढ़ाता है ये बुढ़ापा दूर कर हमेशा जमा रखता है जिहां मधुमे या डाइबिटीज हाल के सालों में होने वाला सबसे खतरनाक जिवन शेली रोग माना जाता है हर स साल कई हजार लोग इससे प्रभावित होते हैं आये जानते हैं मधुमे के बारे में जिसे लोग आम बोलचाल की भाषा में शुगर भी कहते हैं किसी भी कारियों को करने के लिए उर्जा की अवशक्ता होती है शरीर को भी उर्जा की अवशक्ता होती है और शरीर इसकी के द्वारा होता है भोजन शरीर में जाकर ग्लुकोज में परिवर्तित हो जाता है और ग्लुकोज रक्त में मिल जाता है मधुमेह रोगी शरीर में उपलब्द ग्लुकोज का पूरा उपयोग नहीं कर पाता है मधुमेह चया पचय विकार है रक्त में ग्लुकोज की बढ़त नुक्सान पहुंचाते हैं जिसके कारण समय से पहले ही अधिक उम्र दिखाई देने लगती है दरसल उम्र पर असली असर खान पान का पड़ता है कोस्मेटिक्स का नहीं इसलिए हमेशा जवान बने रहने के लिए जवानी को फिर पाने के लिए या हमेशा जवान बने रहने के लिए अईरुवेद में अनिक जड़ी बूटियों के नाम दिये गए हैं जिन से बुढ़ापा दूर रहता है आज हम आपको अपने इस वाई सवर के माध्यम से मधुमिह और बुढ़ापा दूर करने के लिए एक ओश्रधी बता रहे हैं जिसका नाम गुलर है इससे आप इन दोनों समस्याओं से निजात पा सकते हैं आईए जानते हैं इसके बारे में मधुमिह एक चमच गुलर के फलों के चूण को एक कप पानी के साथ दोनों समय भोजन के बाद नियमित रूप से सेवन करने से पिशाब में शरकरा आना बंद हो जाता है इसके साथ ही गुलर के कच्चे फलों की सबजी नियमित रूप से खाते रहना अधिक लापकारी होता है मधुमेह रोग ठीक हो जाने के बाद इसका सेवन करना बंद कर देना चाहिए शारीरिक शक्तिवर्धक जिहां पका हुआ गुलर सुखा कर पीस कर चून बना लें इस चून में इसी के बरावर की मातरा में मिश्री मिला कर किसी बोतल में भर कर रख दें इस चून में से दो चम्मच की मातरा गर्म दूद के साथ सेवन करने से शारीरिक शक्ति बढ़ जाती है इसका सेवन करने से दमपत्ति वैवाहिक सुख को भोगते हुए स्वस्थ संतान को जन्म देते हैं शरीर को शक्तिशाली बनाना जिहां लगभग सो ग्राम की मातरा में गुलर के कच्चे फोलों का चून बना कर इसमें सो ग्राम मिश्री मिला कर रख दें अब इस चून में लगभग 10 ग्राम की मात्रा में रोजाना दूद के साथ लेना है आपको इससे शरीर को भरपूर ताकत मिलती है आप हमेशा जवाँ बने रहेंगे और शरीर हिश्ट पुष्ट बन जाएगा मधुमेह में यह फायदे मंद होता है जी हाँ दिन में एक बार दो चमच करेले के रस का सेवन करें दिन में दो बार एक चमच मेथी के पावडर का सेवन पानी के साथ आवश्य करें दिन में एक बार दो चमच कड़वी लौकी के रस को एक चमच आउला के रस के साथ मिला कर स प्रति दिन एक घंटा व्यायाम जरूर करें आपको लाब होगा तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महतुपूर जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्त झाल जानकाई जानकाई